36 गड़ में आने वाले समय में कुपोशन के आकड़े में कमी देखने को मिल सकती है ऐसा इसलिए क्योंकि समाज सेवा के शेत्र में कार्य कर रही उडिसा की साई ट्रस्ट संस्था 36 गड़ के 11 लाग शिशों को निशुलक बेबी फूट प्रदाय करने जा रही है इससे गर्वती माताओवा बच्चों को डबलू एचो से प्रमानित ब्रांडेट पैकेट फूट प्रदाय करने के साथ ही वितरन कारे में सहयोग करने वाले युवाओं को बेहतर मान दे भी प्राप्त होगा संस्था की CMD दीपक कुमार बराडव 36 गर्व स्टेट हेड अनिल श्रिवास ने बताया कि 25 दिसंबर से 36 गर्व के साथ जीलो से इस योजना की शुरुवात की जा रही है जिसमें 6 माँ से 3 साल के बच्चों को सेरलेक लेक्टोजेन जूनियर हॉरलिक्स डेक्सो लेक सहित अन्य ब्रांडेड उतपाद निशुलक प्रदाय किये जाएंगे 36 गर्व से पहले हमारी संस्था ने उडिसा से 30 जीलो में इसका वितरन जारी रखा हुआ है जिसकी काफी बहतर परिणाम सामने आ रहे हैं संस्था का उद्देश ग्रामर शेत्र में उच्च गुडवक्ता के उतपाद का निशुलक वितरन कर कूपोशन के खिलाफ सरकार की जारी जंग में अपनी भागिदारी सुनिश्चित किया जाना है क्योंकि सुपोर्शन रहेंगे सिशु तो मजबूत होगा देश का भाविश्या तो यहां पर दितना जीरो से तीन साल का अंदर जो वेभी होता है उनको भी प्रोजेक्ट में सामिल के जाता है जीरो से सीक्स मान तो पोई भी बच्चों को खार वेभी फुट दिया ने इसलिए जो पेगने से उम्यान गरभववती महिला को हम लोग पांस से नौमास तेर बेभी फुट में चलाने रहे हैं वो कोई पैसा नहीं देता है वो निश्रुक से प्रठी डोनेट करेगा बेभी फुट को लेकिने जो लोग काम करता है वो ग्राम पंचायत एरिया में उनको जीपी कुनेटर वोलता है उनको 230 रुपिया आशी चान को 70 रुपिया और ब्ल मेडिया फोर्स सपोर्ट के लिए राम कुमार के साथ ममता साहो की रिपोर्ट